Welcome back to my channel. आज हम घर पे बन बनाएँगे, बिना किसी अवन के, बिना किसी झंझट के। आसानी से हम इसे घर के नॉर्मल पैन में बनाएँगे और ये बहुत ही सॉफ्ट बनेगा, बहुत ही स्पंजी बनेगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। एक बोल में हम लेंगे आधा कप गर्म पानी, नीम गर्म पानी है ये, और एक चौथाई कप गर्म दूध ले लेंगे। दूध डालने से बन सॉफ्ट बनते हैं, लेकिन अगर आप नहीं डालना चाहते तब थ्री फोर्थ कप पानी ले लीजिए। और इसमें हम डाल देंगे दो टेबल स्पून पिसी हुई शक्कर। शक्कर आप दाने वाली भी ले सकते हैं। और दो टीस्पून हम लेंगे ड्राई यीस्ट। ड्राई यीस्ट आपको किसी भी सुपरमार्केट में मिल जाएगा या फिर आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। सभी चीज़ों को हम मिला लेंगे और 10 मिनट के लिए हम इसको रख देंगे, जिससे कि यीस्ट फर्मेंट हो जाए। और ये देखिए यीस्ट फर्मेंट हो गया है। अगर इस तरह के बबल नहीं बनते हैं तो इसका मतलब है कि यीस्ट ख़राब है, बन उसमें नहीं बनेगा। अब हम इसमें दो कप मैदा ऐड करेंगे। थोड़ी सी मैदा मैंने एहतियातन बचा ली है और इसमें हम आधा टीस्पून नमक ऐड करेंगे और एक टेबल स्पून तेल ऐड करेंगे। तेल आप कोई सा भी रिफाइंड ले लीजिए। और अब हम इसका एक डो बनाएँगे और जो मैदा मैंने बचाई थी उसे भी हम इसमें डाल देंगे। अगर आप बिगनर हैं तब आप मैदे को थोड़ा सा बचा लीजिए, अगर ज़रूरत होगी तो बाद में ऐड कर देंगे, लेकिन अगर शुरू में ज़्यादा होगी तो फिर उससे बन हार्ड हो जाएगा और इससे आटा गूंदने में भी आसानी रहती है। और आटा मैंने लगा लिया है और ये देखिए मैंने इतना सॉफ्ट डो बनाया है। इसके ऊपर हम हल्का सा ऑयल लगा देंगे और अब हम इसे कवर करके किसी गर्म जगह पर एक से डेढ़ घंटे के लिए रख देंगे। गर्मियाँ हैं इसलिए ये जल्दी ही फर्मेंट हो जाएगा। और ये देखिए डेढ़ घंटे के बाद डो फर्मेंट हो गया है। तो क्लिंग रैप को हम हटा देंगे। ये देखिए इसमें कितनी एयर आ गई है। हल्का सा पंच करेंगे इस तरह से, जिससे इसके सारे एयर बाहर निकल जाए। और इसको हम दोबारा से दो मिनट के लिए और नीट कर लेंगे। तो किसी सरफेस पर हम इसे निकाल लेंगे, थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और इसको हम दो मिनट के लिए नीट कर लेंगे। हाथों से मसल मसल कर इसको अच्छी तरह से नीट कर लीजिए, जिस तरह से दिखा रहे हैं। अब हम एक पैन लेंगे और पैन में हम थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे। और ये डो का मैंने बड़ा सा पेड़ा बना लिया है और इसको हम पैन में डाल देंगे और पैन में हम इसे अच्छी तरह से फैला देंगे। बहुत पतला नहीं करेंगे इसे। अब हम इसे कवर कर देंगे और कवर करके हम इसको 15-20 मिनट राइज होने के लिए रख देंगे। 20 मिनट के बाद हम इसे खोलेंगे। इसके ऊपर से हम अंडे की जर्दी लगा देंगे। इससे शाइन अच्छी आती है और बन ऊपर से कड़क भी नहीं होता है। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तब आप अंडे की जगह दूध लगा सकते हैं। तो किसी चम्मच से या ब्रश की हेल्प से अच्छे से अंडा फैला दीजिए। तो मैंने सिर्फ जर्दी ली है अंडे की। अंडे का जो वाइट पार्ट होता है वो नहीं लगाया जाता है। और ऊपर से हम सफ़ेद तिल स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे ये देखने में खूबसूरत लगता है।
यहाँ पे देखिए मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और इसके ऊपर मैंने तवा रख दिया है जो पाँच मिनट से गर्म हो रहा है। और अब हम इस प्री हीटेड तवे पर पैन रख देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो है और इसको हम 10 से 15 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर बेक करेंगे या तब तक बेक करेंगे जब तक ऊपर से ये सॉलिड ना हो जाए। और 15 मिनट के बाद ये देखिए ऊपर से बिल्कुल सॉलिड हो गया है, पक गया है। अब हम इसे फ्लिप कर देंगे और ये देखिए नीचे से कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। और इसे अब हम पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। और ये देखिए पाँच मिनट के बाद बन हमारा पक गया है। हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह से उल्टा करके हम प्लेट में निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारा खूबसूरत सा बन तैयार हो गया है। बहुत अच्छी तरह से बेक हुआ है और बहुत ही प्यारा सा कलर आया है। तो देखा आपने कितनी आसानी से हमने पैन में बन बना लिया है। मैंने रोटी के साइज़ का बनाया है। जितना बड़ा पैन है उतना बड़ा मैंने इसे बनाया है। अगर आप चाहें तो इसको छोटे साइज़ में भी बना सकते हैं। डो के छोटे छोटे बॉल्स बनाकर आप पैन में रख दीजिए, थोड़ा सा स्पेस देकर, और सेम प्रोसेस से आप उनको बना लीजिए। तो अब अगर अवन नहीं है घर पर तो कोई परेशानी नहीं, आप सिंपली पैन में भी बन बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो कैसी लगी है बन की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसी तरह आपको मेरे चैनल पर सिंपल और जायकेदार रेसिपीज़ मिल जाएंगी। बच्चों से रिलेटेड बच्चों की फेवरेट रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल पर एक बार विजिट ज़रूर करें और आपके अपने चैनल फूड एंड किचन को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video.